मैं satish Yadav, Physical teacher, 23 साल का एक्सपीरियंस। आज का वीडियो बहुत ही नॉलेजेबल आपके लिए होने वाला है और बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो मैं आपके लिए लेकर आ रहा हूं, क्योंकि मैं 23 साल से प्रैक्टिकल लेने जा रहा हूं। मैं अपने स्कूल में प्रैक्टिकल करवा रहा हूं, मैं प्राइवेट स्कूल का एक फिजिकल टीचर हूं। तो क्या-क्या किस किस एंगल से हम क्वेश्चन पूछते हैं, वो जो एक्सटर्नल एग्जामिनर हमारे आता है वो किस किस हिसाब से पूछता है, तो मैं 23 साल का एक्सपीरियंस पूरा मैंने आज के इस वीडियो के अंदर झोंक दिया है। वीडियो थोड़ा लंबा जरूर हो सकता है, लेकिन बहुत ही नॉलेजेबल वीडियो है। वीडियो को स्किप मत करना, वीडियो को अंत तक देखोगे तो ही आपको पूरा फायदा मिलने वाला है। अब मैं आपका टाइम खराब ना करते हुए, जो भी चैनल में नए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अब मैं आपको बताता हूँ कि हम किस प्रकार के क्वेश्चन हमसे पूछे जा सकते हैं वाइवा के अंदर। तो फर्स्ट मैं आपको बताता हूं, मैंने थोड़ा सा रजिस्टर के अंदर मेंटेन किया है क्योंकि क्वेश्चन ज़्यादा है। सबसे पहले आपसे पीटीआई पूछ सकता है कि टूर्नामेंट कितने प्रकार के होते हैं, तो मोस्टली दो ही प्रकार के होते हैं, नॉकआउट टूर्नामेंट और लीग टूर्नामेंट। तो वो आगे पूछेगा फिर व्हाट इज नॉकआउट टूर्नामेंट। तो नॉकआउट टूर्नामेंट का मैं बताना चाहता हूँ, नॉकआउट टूर्नामेंट क्या आप बोलना बताना कि एक बार टीम हारने के बाद में back to pavilion, knockout tournament का यही लॉस है सबसे बड़ा। इसके एडवांटेज डिसएडवांटेज पूछ सकता है। फिर league tournament, what is league tournament, तो लीग टूर्नामेंट भी टू टाइप के होते हैं, single league, double league. Single league के अंदर प्रत्येक टीम एक टीम के साथ खेलती है और डबल लीग के अंदर दो बार खेलती है प्रत्येक टीम के साथ। लीग टूर्नामेंट के अंदर पॉइंटों के आधार पर विजेता घोषित होता है और नॉकआउट टूर्नामेंट के अंदर जो लास्ट में जीतता हुआ जाता है, जो फाइनल खेलता है, वो पहुंचता है। तो नॉकआउट लीग टूर्नामेंट के अंदर जीतने वाले टीम को 2 पॉइंट दिए जाते हैं, हारने वाले को 0 और जो मैच ड्रॉ रखता है उसको 1 पॉइंट दिया जाता है। कई बार पीटीआई होते हैं वो कहते हैं कि आप सपोज करो कि आपकी टीम 21 टीम नॉकआउट टूर्नामेंट के अंदर है, तो अपर हाफ के अंदर मुझे बताइए कितनी टीमें होंगी। तो स्टूडेंट्स आपको तुरंत जवाब देना है, इसका आपको फॉर्मूला याद होना चाहिए क्योंकि 21 ओड ओड डिजिट है। तो ओड डिजिट का फॉर्मूला क्या है, N plus one divide by two. N का मतलब number of team, number of team हमारे पास 21, 21 प्लस 1 22 होगी, 22 को हमने 2 से डिवाइड किया तो 11। फटाफट जवाब देना। इसके बाद वो पूछेगा यदि आपके नॉकआउट टूर्नामेंट में 16 टीमें खेल रही है तो कितनी बाई जाएंगी। तो आपको फंसाने के चक्कर में, क्योंकि 16 टीमें जो 16 टीमें हैं वो हमारी नेक्स्ट पावर ऑफ 2 के अंदर है, कोई बाइज नहीं आएगी, 0 बाइज बोलना। एक फिर पूछ सकता है कि यदि टूर्नामेंट के अंदर 11 टीमें खेल रही है तो कितनी बाइज आएंगी। तो 11 टीमें खेल रही हैं तो 11 की नेक्स्ट पावर ऑफ 2 क्या होती है, 16। 16 में से जब हमने 11 को माइनस किया तो 5 बाइज आ गई। तो इस प्रकार से आपको सभी प्रकार के क्वेश्चन कर लेने हैं। कितने टूर्नामेंट, अपर हाफ में कितनी टीमें, लोअर हाफ में कितनी टीमें, राउंड्स कितने हो गए, कितने अपर हाफ में बाइज हो गई, कितनी लोअर हाफ में बाइज हो गई, ये सभी फॉर्मूला आपको कर लेने चाहिए। अब अगला, अगला क्वेश्चन पूछेगा कि व्हाट इज बैलेंस डाइट। तो बैलेंस डाइट क्या है उसका भी आपको पता होना चाहिए कि प्रोटीन हो गया, कार्बोहाइड्रेट, वसा, विटामिन, मिनरल्स, वाटर, सभी सही सही अनुपात के अंदर हमारे भोजन के अंदर होने चाहिए। उसके बाद आपसे पूछ सकता है कि व्हाट इज मैक्रो न्यूट्रिएंट्स या माइक्रो न्यूट्रिएंट्स, तो अधिक मात्रा में जो मैक्रो है वो अधिक मात्रा में लिया जाता है और माइक्रो है उसकी आवश्यकता हमारी बॉडी को कम पड़ती है, तो ये भी बता देना। फिर वो टीचर पूछ सकता है कि आपसे कि कौन सी विटामिन्स है की कमी से कौन सी डिजीज होती है, तो थोड़ा ये भी आप देख लेना, विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है, विटामिन बी की कमी से कौन सी डिजीज होती है, तो ये भी थोड़ा सा देख लेना। उसके बाद अब आएगा वो आपको योगा में, तो व्हाट इज योगा, योगा का थोड़ा सा आप बता देना कि व्हाट इज आसन, स्थिर सुखम आसनम, तो कोई भी स्थिति में हम आराम की स्थिति में जो बैठ के करते हैं वो आसन होते हैं, ठीक है, योगा जोड़ने वाला। उसके बाद में वो आपसे पूछेगा कि ओबिसिटी, मोटापे के लिए हम कौन-कौन से आसन कर सकते हैं, तो इसके लिए वज्रासन, पाद हस्तासन हो गया, ऊर्ध्व हस्तासन हो गया, त्रिकोणासन हो गया, अर्धमस्तेंद्रासन हो गया, तो ये इसके लिए आसन आपको बताने हैं। उसके बाद पूछेगा कि डायबिटीज के लिए बताइए कि डायबिटीज के लिए हम कौन से आसन कर सकते हैं, तो डायबिटीज के अंदर आपको बताने भुजंगासन हो गया, पश्चिमोत्तान आसन हो गया, पवन मुक्त आसन हो गया, अर्धमस्तेंद्रासन हो गया। उसके बाद वो पूछेगा कि आपको अस्थमा के लिए हमें कौन से आसन करने चाहिए कि जिससे, तो इसके अंदर सुखासन हो गया, चक्रासन हो गया, गोमुखासन हो गया, पर्वतासन हो गया, भुजंगासन हो गया, पश्चिमोत्तान आसन हो गया, मत्स्यासन हो गया। अब वो पूछेगा कि आपके यदि ब्लड प्रेशर हाई है तो इसके लिए हम कौन से आसन करेंगे, तो आपको बताना है ताड़ासन, वज्रासन, पवन मुक्तासन, अर्धचक्रासन, भुजंगासन, शवासन, तो इस प्रकार के ये आपको बताने। अब वो पूछेगा आपसे आगे कि बीएमआई का फॉर्मूला बताओ, तो बीएमआई का फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए, वेट डिवाइड बाय वेट भी केजी के अंदर डिवाइड कर देना, हाइट इंटू हाइट, और हाइट भी मीटर के अंदर, तो उसको हम डिवाइड कर देंगे तो वो उसका आ जाएगा। अब वो पूछ सकता है आपसे कि स्पोर्ट्स डे कितने तारीख को होता है, तो 29 अगस्त को होता है। योगा डे कितने तारीख को होता है, जो 21 जून को होता है। फिर उसके बाद वो आगे एक चैप्टर है आपका एडीएचडी या ओडीडी का पूरा फॉर्मूला, पूरा नाम बताओ, तो इस प्रकार के आप क्वेश्चन थोड़े कर लेना। अब आगे आगे पूछेगा जो आपके कि स्पाइनल की आपके किसी के प्रॉब्लम है, रीढ़ की हड्डी जैसे टेढ़ापन हो जाता है, तो उसके लिए हम कौन-कौन से आसन करेंगे, तो उसके अंदर सबसे बेस्ट है पीठ के नीचे तकिया लगाना। वो पूछता है, क्योंकि मैं बता रहा हूं आपको, हम भी पूछते हैं, पीटीआई जो आते हैं वो बाहर से वो भी पूछते हैं। और धनुरासन नियमित रूप से करें, भुजंगासन में हम रुकें, और ये नियमित रूप से हम करें। फिर आएगा उसके बाद लॉर्डियोसिस, जो हमारे कुबड़ होता है आगे की तरफ, उसके लिए हमें क्या उपाय करने, कौन-कौन से आसन करने, तो सबसे बढ़िया इसके अंदर बताना पादहस्तासन में थोड़ी देर रुकना, नौका आसन करना, नौका आसन में थोड़ी देर रुकना, सिटअप्स नियमित रूप से करना, हलासन नियमित रूप से करना। उसके बाद आएगा स्कोलियोसिस, जो रीढ़ की हड्डी का हमारा एक तरफ एक तरफ झुक झुक जाती है, उसके अंदर हमें क्या करना है, तो जिस तरफ झुकी हुई होती है, जैसे सी का रूप बनता है तो एक तरफ झुकी हुई होती है तो उसके विपरीत तरफ हमें ज़्यादा आसन करना, हॉरिजॉन्टल बार पर हमें लटकना, उस पर काफ़ी टाइम बिताना, तैरने की ब्रेस्ट स्ट्रोक तकनीक अपनाना, इससे हम ये जो हमारा जो स्कोलियोसिस है उसको ख़त्म कर सकते हैं। अब है फ्लैट फुट, फ्लैट फुट को हम फ्लैट फुट के क्या उपाय हो सकते हैं, कौन कौन से हम आसन कर सकते हैं। जो चपटे पैर होते हैं उसके अंदर बताना, एडीओ पर चलना, उसके अंदर फिर पैरों के अंदर और बाहर की तरफ, पैर अंदर की तरफ करके चलना और पैरों को बाहर की तरफ करके चलना, एडीओ पर चलना, ठीक है, पंजों पर पूरा शरीर का वेट देना और रस्सी कूदना और वज्रासन करना, ये इसका उपाय है। फिर आज वो पूछेगा कि नोक नीज, घुटने का टकराना, जो आपस में टकराते हैं ना, उसके लिए क्या होता है, उसके लिए हम क्या उपाय करेंगे, तो घुड़सवारी सबसे बढ़िया है इसके अंदर। उसके बाद नियमित रूप से हमें पद पद्मासन करना चाहिए, गोमुखासन करना चाहिए और दोनों घुटनों के बीच में हमें पिलो, तकिया देकर अच्छी तरह से और थोड़ी देर खड़ा रहना चाहिए। अब है बो लेग्स, जो बाहर की ओर हमारे पैर मुड़े हुए होते हैं, तो उसके अंदर क्या है, विटामिन डी हमें ज़्यादा से ज़्यादा लेना, पैरों के अंदर के किनारे पर चलें, पैरों को पंजों को अंदर की तरफ कर कर उसको मोड़कर चलना। अब है जो हमारे <clears throat> राउंड शोल्डर्स होता हो जाते हैं ना, गोल कंधे हो जाते हैं, उसके लिए हमें क्या करना है, तो हॉरिजॉन्टल बार पर लटकना नियमित रूप से, और उसके बाद में चक्रासन करना, धनुरासन हमें नियमित रूप से करना। उसके बाद वो पूछेगा कि मोटर फिटनेस टेस्ट क्या है, तो मोटर फिटनेस टेस्ट स्टूडेंट्स हर स्कूल के अंदर होता है, जो 50 मीटर रेस हो गई, 600 मीटर है, बॉडी स्टैंडिंग जंप है, पुशअप्स है, मॉडिफाई पुशअप्स है, ये सब आप उसके अंदर कर लेना, ये उनको बता देना। ये रिकली जोन्स पूछ लेगा कि रिकली जोन्स क्या है, व्हाट इज रिकली जोन्स, तो आप बता देना कि ये सीनियर सिटीजन जो होते हैं वो अपने शरीर में किसी प्रकार का उनके पेन नहीं हो और अपने आप को फिट रखने के लिए वो करते हैं। तो उसके बाद आएगा फिर एंडोरेंस। एंडोरेंस क्या है, व्हाट इज एंडोरेंस, तो एंडोरेंस के अंदर मतलब आदमी के अंदर इतनी सहन सकता हो, सहनशीलता हो जाती है कि वो आदमी कुछ भी काम करता है तो काफ़ी देर तक बिना थके हुए किसी भी काम को वो कर सकता है। स्पीड पूछ सकता है, एक्सप्लोसिव स्पीड पूछ सकता है, पावर पूछ सकता है, ठीक है, ये थोड़े थोड़े आप देख लेना। उसके बाद में आपसे पूछेगा फ्रैक्चर टाइप्स, कितने टाइप के होते हैं फ्रैक्चर टाइप्स जो हमारे, तो जो सिक्स टाइप है ना अपने बुक के अंदर, वो सिक्स टाइप फ्रैक्चर के टाइप आप कर लेना। वो फिर बाद में पूछ सकता है कि आपसे कि ट्रीटमेंट ऑफ स्ट्रेन, जो हमारे खिंचाव है, खिंचाव हो जाता है, उसका हम क्या इलाज करेंगे। जैसे प्राइस हो गया, प्राइस, पी का मतलब प्रोटेक्शन, आर का मतलब रेस्ट, आई का मतलब आइस, और सी का मतलब कंप्रेशन, दबाव देना, और ई का मतलब एलिवेशन, जिसको ऊपर उठाना। तो इस प्रकार के आपसे पूछ सकता है। उसके बाद में what is first aid, first aid क्या है, जो डॉक्टर के पास ले जाने से पहले हम मरीज को देते हैं जो उपचार, वो फर्स्ट एड होता है, उसको थोड़ी देर रोकने के लिए, उसको आराम दिलाने के लिए, उसको ज़्यादा पेन नहीं हो इसलिए। फिर वो अगला क्वेश्चन आ जाएगा, व्हाट इज मोटिवेशन. साइको के अंदर पूछ सकता है मोटिवेशन क्या है, मोटिवेशन का हमारे जीवन में बहुत बड़ा रोल है, ठीक है। उसके बाद में आपसे पूछ सकता है कि आइसोमेट्रिक जो एक्सरसाइज होती है, व्हाट इज आइसो आइसोमेट्रिक एक्सरसाइज, तो आपको बताना है। जो, जो हम काम कोई एक्सरसाइज करते हैं वो हमें स्पष्ट रूप से जो दिखाई नहीं देती है, हम काम तो कर रहे हैं, जैसे हम दीवार को धक्का तो मार रहे हैं लेकिन वो दिखाई नहीं देता है किसी को भाई ये इसमें जोर लगा रहा है या प्रेशर दे रहा है, तो इस प्रकार से बता देना। उसके बाद में आइसोटोनिक, व्हाट इज आइसोटोनिक, तो आइसोटोनिक का बता देना कि स्पष्ट रूप से इसके अंदर जो हम कुछ भी करते हैं एक्सरसाइज, गति जो भी स्पीड, वो हमारी स्पष्ट रूप से दिखाई देती है। तो उसके बाद पूछ लेगा कि व्हाट इज आइसोकाइनेटिक, तो आइसोकाइनेटिक क्या है, ये मशीनों के द्वारा एक्सरसाइज की जाती है और जो ये वाटर के अंदर जो गेम होते हैं उनके लिए ज़्यादा प्रयोग में लाई जाती है हमेशा। तो स्टूडेंट्स, ये मैंने आपके लिए बहुत ही मोस्ट, मोस्ट क्वेश्चन इसके अंदर छांटे हैं। तो आई होप, आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पक्का पसंद आया होगा। अपने दोस्तों को शेयर करना ज़्यादा से ज़्यादा, और कोई भी आपको प्रैक्टिकल से संबंधित कोई भी प्रॉब्लम हो तो मेरे से कमेंट कर सकते हैं, किसी भी प्रकार की क्वेरी कर सकते हैं। थैंक यू। अनेक प्रकार के मैं वीडियो लाता रहूँगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।